मान्यवर में एक बात और कहना चाहता हूं आप देखें कि आज इस्तती यह है कि एक आदमी खेती करता है वह आदमी वाकालत भी करता है वह आदमी व्यवसाई भी करता है और वह संसत का सदत से भी बन सकता है उसके लिए कोई पवंदी नहीं है लेकिन दूसरी तरफ 20 करोड लोग ऐसे हैं जो की गरीबी की सीमार रेखा के नीचे रहते हैं जिनको कोई रोजगार के आउसर उपलब नहीं है और मजदूरी करके अपनी रोज की रोटी कमा पाते हैं यदि हम इन दोनों इस्ततियों की तुलना करें तो क्या संपत्ती के अधिकार को सुरक्षित रखते हुए हम इन गरीब लोगों को असहाई छोड़ दें जो की इस देश के असली नागरी हैं अगर हम उनको नहीं छोड़ना चाते हैं तो हमको निश्शित करना पड़ेगा कि जब तक परिवार में एक व्यक्ति को रोजगार नहीं मिल जाता तब तक इस बात का प्रतिमन लगाया जाना चाहिए कि एक व्यक्ति एक ही व्यवसाई करेगा सभी लोगों की नियूंतम आव सकताएं पहले पूरी की जाए जहां तभी एक व्यक्ति को एक से अधिक रोजगार करने की छूट दी जा सकती है उनको रूटी मिल जाए, कपड़ा मिल जाए, रहने के लिए मकान और सिक्षा की सुविधा मिल जाए यदि हम उनकी नियूंतम आव सकताओं को पूरा कर दें, तो हम इस देश को सही रास्ते पर ले जा सकेंगे तभी इस देश में समाजवादी समाज की रचना हो सकेगी, तभी हमारे सविधान की मनसा पूरी हो सकेगी आज की जो अर्थ विवस्ता है, उसमें पूजी वात का प्रभाव है, जिस आदमी के पास पेशा है, जिसके पास सादन है उसको छूट है कि वह चाहे जितना पेशा कमाए, वह चाहे जितना पेशा घर्च करे, लेकिन जिनके पास स्रम है उन्हें आप पेरोपर खड़ा होने के लिए सुविधाएं नहीं मिलती है, इसका कारण हमारी कूछ सामाजिक विसमताएं भी है आप चाहे सिक्षा का छेथ लें या रोजगार का छेथ लें हर कही एक संपन वर्ग बन गया है, जिनके बच्चे अच्छी सिक्षा पाते हैं अच्छा रोजगार पाते हैं अच्छे अच्छे पदों पर वे कबजा कर लेते हैं लाखो रुपे दान देकर डॉक्टरी या इंजिनिरी पड़ते हैं इसलिए संपत्ती के अधिकार को मुलीक अधिकारों से हटाना पड़ेगा लेकिन मेरे कहने का यह मतलब भी नहीं है कि हम संपत्ती के अधिकार को पूरी तरह से खत्म कर देना चाते हैं में और सामिवात लाना चाते हैं जहां सारी संपत्ती केवल राष्ट की होती है मेरा कहना है कि सभी तरह की संपत्ती रही लेकिन हमें व्यक्तिगर संपत्ती पर एक सीमा लगानी चाहिए जिस प्रकार से आपने गाओं के किसानों पर लगाई है एक निश्शित रासी से अधिक कोई आदमी संचे नहीं कर सकेगा तो वह संपत्ती दूसरे को मिलेगी मोदे हमारे वितमंत्री ने इस सदन में तथा दूसरे सदन में माना है कि आज जो हमारे आर्थिक स्रोत हैं जो हमारी आमदनी है उसका 60% केवल देश के 20% लोगों पर खर्च होता है